मालती जी नमस्कार, welcome back again.
नमस्कार, Thank you.
आज हम फिर से एक टॉपिक पे। मालती जी नमस्कार, welcome back again.
नमस्कार, Thank you.
ठीक हो आप?
बिल्कुल, आप कैसे हो?
<laughs> क्या
<laughs> और फिर आप ठीक हो? चलो।
इस पूरी वीडियो में हम तीन चीज़ों पे बात करेंगे। सबसे पहला कि बच्चों के सामने क्या चैलेंजेस आते हैं जब उनके माता पिता divorce लेना चाहते हैं। दूसरा, एज पेरेंट्स आप कैसे अपने बच्चों को बताओगे इस डिसीजन के बारे में, because उनको बताना बहुत नेसेसरी है, आप छुपा नहीं सकते हो। तीसरा, इस पूरे ट्रांजिशन को आप अपने बच्चों के लिए स्मूथ कैसे बना सकते हो, हम इस बात पे बात करेंगे। देखिए, बच्चा आपने पैदा किया है तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसके मेंटल हेल्थ का ख्याल कैसे रखा जाए। divorce ऐसी चीज़ है जिससे फैमिली तो अलग होती ही होती है, पर उसमें बच्चों की जो दुनिया होती है वो पूरी उथल पुथल हो जाती है। जब तक बच्चा नहीं है आपके पूरे दोनों के डायनेमिक्स में, तब तक I don't think so कि आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है। हमने पहले भी एक वीडियो बना रखा है, ऊपर कहीं लिंक आ रहा होगा कि आप divorce को किस किस तरीके से कैसे प्रैक्टिकली हैंडल कर सकते हो। उस वीडियो में हमने बच्चों की बात नहीं करी थी क्योंकि बच्चों की बात आते साथ चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं। हाँ, ये ठीक है कि अपने लीगल सिस्टम में बच्चों की राइट्स प्रोटेक्टेड है, बट वो सिर्फ राइट्स हैं, मेंटल हेल्थ का या मेंटल वेलबींग का क्या। आज इस वीडियो में हम यही चीज़ एक्सप्लोर करेंगे कि आप किस तरीके से इस बड़ी सेंसिटिव चीज़ को हैंडल कर सकते हो। मालती जी नमस्कार, welcome back again.
नमस्कार, Thank you.
आज हम बात करेंगे कि divorce का डिसीजन जो होता है उससे बच्चों पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता है।
हम्म। जी।
मान लीजिए कोई बच्चा अठारह साल से कम का है, उसके लिए तो पूरी दुनिया ही माँ बाप है।
हम्म। बिल्कुल।
हाँ, ये है कि जब बच्चा दुनिया में निकलता है बाहर, फॉर एग्जांपल कॉलेज में जाता है, उसका मैक्सिमम टाइम कॉलेज में निकलता है, नौकरी करना चालू करता है या बिजनेस या जो भी उसकी इच्छा है करना चालू करता है, वो फिर उसकी दुनिया अलग होने लग जाती है।
हम्म। हम्म।
पर जब तक वो अट्ठारह साल से कम है, इन इन शॉर्ट डिपेंडेंट है पेरेंट्स पे, जब तक पेरेंट्स के ऊपर निर्भर है तब तक तो फिर उनकी पूरी दुनिया ही पेरेंट्स ही होते हैं।
हम्म। हाँ, जब तक पेरेंट्स के ऊपर है। हाँ। बिल्कुल।
उस वक्त बच्चे पे क्या इफेक्ट पड़ता है?
यश, ये जाहिर सी बात है, जब divorce हो चुका होता है या होने वाला होता है, जो प्रोसेस चल रहा होता है, सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट बच्चे पर ही पड़ता है।
हम्म। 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 हम्म।
चाहे चाहे बच्चा छोटा हो, अगर अगर बहुत छोटा है तो इन चीज़ों को नहीं समझता है, लेकिन जब वो थोड़ा सा बड़ा होता है चीज़ों को समझने की कोशिश करता है, लेकिन वो अंदर से कुछ बोल नहीं पाता है।
हम्म। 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 हाँ।
उसके अंदर जो भी चल रहा होता है बोल नहीं पाता है, क्योंकि उसके लिए तो उसके माँ बाप ही दुनिया है पूरी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है, तो इसमें
हाँ, मतलब अगर अगर मैं भी इमेजिन करूँ तो इमेजिन करना ही बहुत मुश्किल है, माँ बाप अलग अलग यूनिट की तरह देखना, जिस पे बीतती है उसके लिए तो फिर बहुत ही डिफ़िकल्ट होता होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। यही सही बात है।
हम्म।
तो उसमें कुछ अ, जो बच्चे पे इफ़ेक्ट पड़ता है, कुछ पॉइंट हैं, 3-4 पॉइंट हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगी।
हम्म। हम्म।
वैसे तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन जो कुछ-कुछ मेन पॉइंट होते हैं, जैसे बच्चा समाज से कटना शुरू हो जाता है, ठीक है?
हम्म। हाँ। हम्म।
सोशल गैदरिंग में नहीं जाता है।
हाँ।
हाँ, उसको ये लगता है कि कोई ना कोई उसको डर रहता है कि कोई ना कोई उससे कुछ पूछेगा, वो क्या जवाब देगा?
हम्म। हम्म। ऑब्वियस बात है बिल्कुल मतलब सिंपैथी नहीं अक्सर किसी को सबको पसंद होती है तो लोग सिंपैथेटिक हो जाते हैं।
बी। बिल्कुल, क्योंकि अक्सर इत गैदरिंग में क्या होता है, कोई ना कोई बात छेड़ ही देता है, है ना?
हम्म। हाँ छेड़ता ही है।
वो ज़ाहिर-सी बात है उस बच्चे पर असर तो पड़ेगा ही।
तो इस चीज़ का एक उल्टा असर भी पड़ता है जब ज़्यादा सिंपैथी मिलने लग जाती है ना तो एक चीज़ होता है कि बच्चे को लगता है कि मैं सिंपैथेटिक मतलब मैं मेरे लिए सिंपैथी है मैं कुछ भी बोलूँगा या कहूँगा या करूँगा तो मेरे को वो चीज़ मिल जाएगी जो बहुत गलत है फ्यूचर में उसके लिए।
जी। बिल्कुल। जी।
हम्म।
फिर दूसरा जो मैं एक पॉइंट बताना चाहूँगी आपको कि बच्चा ब एक्सप्रेस तो कर नहीं पाता है, लेकिन अंदर ही अंदर इरिटेट होता रहता है, अंदर-अंदर उसको क्रोध होता रहता है, उसको गुस्सा आता है, वो चीज़ों को नहीं समझ पाता है, कि क्या
हम्म। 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 हाँ इसको समझना बहुत मुश्किल है divorce लिखने में चार चार छः शब्द का वर्ड्स का एक पूरा वो है अल्फ़ाबेट्स का शब्द है बट बहुत हैवी चीज़ है।
जी। बिल्कुल।
अच्छे अच्छे नहीं समझ पाते उसे तो बच्चा तो अभी ग्रोइंग स्टेज में ही है।
हाँ, तो ये सारी चीज़ें होती तो किसी न किसी पे गुस्सा उतारता है, कभी अपने माँ-बाप पे उतारेगा, कभी अपने फ्रेंड्स पे उतारेगा या बाहर से जो भी उसके रिलेटिव है, है ना?
जी। हम्म। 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 खुद पे भी उतारे खुद पे भी उतार सकते हैं।
किस पे भी अपने पे ही सबसे बड़ी बात है कि वो अंदर से अपने पे ही गुस्सा उतारता है कि उसको ये लगता है ना कि कहीं ये चीज़ें मेरे कारण तो नहीं हो रही।
हम्म। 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 हाँ ऑब्वियस है ये लगना।
है ना?
हम्म।
क्योंकि कहीं न कहीं बच्चे को लेके बातचीत होती होगी, तो उसको लगता है कहीं ये चीज़ें मेरे कारण तो नहीं हो रही, ठीक है?
हाँ। हम्म। हम्म।
तीसरा ये है कि उसका जो मानसिक संतुलन है, वो बहुत अ, बिगड़ता है, ठीक है?
हाँ। हम्म। हाँ मेंटल हेल्थ पे तो बहुत फ़र्क पड़ेगा ही।
बहुत असर पड़ता है।
जब आप लगातार देखोगे कि आपके माँ पापा लड़े जा रहे हैं साथ नहीं है वो अफेक्शन जो होता है जो शायद शादी के वक्त होगा दोनों के बीच वो दिखता नहीं है।
जी। हुँ। हुँ।
देखिए गुस्सा और प्यार बड़े आराम से दिखती हैं चीज़ें।
हुँ। जी, जी।
ज़बरदस्ती का गुस्सा भी ज़बरदस्ती का प्यार भी और जेन्युइन भी।
जी।
जब वो दिखता नहीं है बच्चे को तो तो ऑफ कोर्स उसको परेशानी तो होगी।
जी, जी। हाँ, तो ये है कि ये सब चीज़ें जब उसके मैं जो दिमागी परेशानी उसे होती तो उसे किसी में मन नहीं लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इवन ये होता है कि जो वो अ, अपने एजुकेशन में बहुत अच्छा परफ़ॉर्मेंस नहीं कर पाता है, उसके गिरा बिल्कुल है, क्योंकि वो चीज़ों को सोचता रहता है ना, तो उसका मन ही नहीं करता उसका जो स्कूल का या उसके जो कॉलेज का ज जैसा भी बच्चा है स्कूल में पढ़ रहा है तो उसका स्कूल का काम पूरा नहीं होता है।
हम्म। हम्म। हाँ सबसे पहला इफेक्ट तो एजुकेशन पे ही पड़ेगा। हम्म। हम्म। कहीं भी हो कहीं भी हो।
हाँ, कोई ये होता है वो उससे बिल्कुल अलग है, अलग कटा रहता है, तो ये इफ़ेक्ट तो इसका पड़ता ही पड़ता है।
हम्म। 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 हाँ एजुकेशन पे किसी भी मान लीजिए बच्चा आजकल इतने सारे एवेन्यूज़ है कि आपको सिर्फ पढ़ाई ही पढ़ाई से ही ऐसा नहीं है कि पढ़ाई से ही सब कुछ होगा।
हाँ। बिल्कुल।
तो अगर बच्चा मान लीजिए कुछ भी स्पोर्ट्स में भी है, सभी कंसंट्रेशन ही नहीं बैठा पाएगा तो एक्सेल कैसे, चाहे पढ़ रहा हो, चाहे क्रिकेट खेल रहा हो, चाहे चेस खेल रहा हो, चाहे कुछ कर रहा हो, जब कंसंट्रेशन ही नहीं बैठेगा भैया उसके लिए तो ख़राब चीज़ है वो।
हाँ। हाँ। हम्म।
हम्म।
बिल्कुल, बिल्कुल। फिर ज- इसी उसमें होता है कि अगर जैसे हमने आपको बताया कि मानसिक संतुलन उसका ठीक नहीं रहता तो उसमें कई तरह की बीमारियां उभर आती हैं, ठीक है, वो अपने को ही हार्म पहुंचाता है और कभी-कभी तो ये होता है कि अ, कुछ गलत हरकतें भी करने लगता है, डिप्रेशन में आ जाता है, है ना, उसको ठीक से नींद नहीं आती है, क्योंकि डिप्रेशन एक ऐसी चीज़ होती है, बच्चा सोचता रहता है, अगर किसी से बातचीत ना करे ना तो एक डिप्रेशन वाली स्थिति भी आ जाती है, तो वो
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। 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 देखिए डिप्रेशन एक ऐसी चीज़ है जो एक्सट्रीम साइकोलॉजी में डिप्रेशन एक extreme form of brain issue है, जिसको समझना, पहचानना या खुद मानना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, है ना?
हाँ जी।
तो उससे कभी-कभी क्या होता है कि बच्चा ठीक से सो नहीं पाता, ठीक से वो खा नहीं पाता, अजीब-अजीब तरह से उसके अपने भी हेल्थ की प्रॉब्लम इश- हो जाती हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और इवन ये है कि कभी-कभी तो जैसे अ, कुछ बच्चों से जैसे बातचीत करने से पता चला कि वो ऐसे उसमें स्मोकिंग में चले जाते हैं, ड्रिंकिंग में चले जाते हैं, इस इन सब चीज़ों में चले जाते हैं।
हम्म। हाँ, सब्सटेंस अब्यूज़ उस पर जाते हैं। हम्म।
ये
हाँ, फिर इसमें एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर जब वो देखता है उसके लिए फैमिली यूनिट का मतलब है माँ पापा।
जी।
जब वो देखता है कि ये अलग अलग हो रहे हैं तो उसके लिए एक ये एक एग्जाम्पल बन जाता है अपनी फ्यूचर लाइफ के लिए कि ऐसा करना सही है।
हम्म।
अब मान लीजिए आगे चल के अपनी खुद की फैमिली यूनिट बनाता है तो उस पर तो नेगेटिव इफेक्ट आएगा ना।
हाँ। बिल्कुल होता है ये, कई जगह ये बात सही भी है कि है कि जो बच्चे तलाक की इस प्रोसेस से गुजरे होते हैं, अपने माँ बाप को देखते हैं, वो जब उन जो अपनी मैरिज लाइफ में आते हैं या अपने अ, किसी भी उस पे जाते हैं, किसी से दोस्ती होती है वो, तो वो उनका एक इफ़ेक्ट पीछे से पड़ा होता है, एक इफेक्ट होता है, तो वो भी वो क्योंकि बहुत जो इफ़ेक्ट उनका दिमाग में इतना ज़्यादा बैठा रहता है कि वो अपनी लाइफ को अगर स्मूथ भी करना चाहते हैं ना, कि अगर सब कुछ भी ठीक है, तब भी कहीं ना कहीं पर ये उभर के आता है और वो कभी अ, अपनी मैरिज लाइफ में कभी तलाक की तरफ भी बढ़ जाता है, ये केसेस होते हैं।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, क्योंकि लेट गो करना उसके लिए आसान बन जाता है।
हाँ। बिल्कुल।
पकड़ के रखना चीज़ें फिर काफ़ी मुश्किल चीज़ होती है, बट फिर लेट गो करना, जब आपको लगता है ना लेट गो करना आसान है, तो यार बहुत आसानी से आप चीज़ों से गेट ओवर हो सकते हो।
हाँ। बिल्कुल। हम्म।
जो चीज़ इनफैक्ट हमने अपना जो पिछला वीडियो बनाया था उसमें एक हमने चीज़ रखी थी कि divorce के केसेस बढ़ क्यों रहे हैं।
बिल्कुल।
तो ये जो एक चीज़ है कि जो बच्चा अपनी ज़िंदगी में divorce का पूरा एक चीज़ देखी है उसने अपने माँ बाप पे, माँ बाप के थ्रू, वो फर्दर लाइफ में उसके लिए divorce लेना आसान है।
बिल्कुल। हाँ। हम्म। हम्म। वो हाँ, यश इसी के इस पे मैं एक छोटा सा वाक़या बताऊँ आपको कि मेरे कोई परिचित थे, तो उन उनमें हस्बैंड वाइफ में divorce हो गया। लो जो लड़का था वो अपने फादर के साथ था, लेकिन फादर में कुछ ऐसी चीज़ें थी वो उसको बहुत अच्छी तरह से संभाल नहीं पाया, ना वो एजुकेशन पे ध्यान दे पाए, ना ना उसकी कैरियर पे ध्यान दे पाए, कुछ नहीं। वो बच्चा जैसे तैसे बड़ा हुआ। फिर क्या हुआ कि उसके फादर ने उसकी शादी कर दी, छोटा मोटा जो भी बिजनेस उसको कराया, शादी कर दी। लेकिन ये जो अपना ये जो इफ़ेक्ट था उसका, उसके दिमाग में बैठा हुआ था। कुछ सालों बाद क्या हुआ, उसके एक बच्चा हुआ और उसका बच्चा एक दो साल का था और जो कुछ ही बात पे लेके टेंशन हुई और उनका आपस में divorce हो गया। ये क्योंकि दिमाग में था उसको, वो तलाक लेना उसके लिए बहुत आसान हो गया।
बस यही चीज़ यही चीज़।
क्यों ना? हाँ।
वो लेना, लेट गो करना, उस चीज़ को जाने देना, divorce अपनी फ्यूचर लाइफ में लेना आसान बन गया।
बिल्कुल।
और देखिए, ठीक है, ये बात अलग है कि आपको अपनी ज़िंदगी अच्छे से जीनी चाहिए।
हम्म।
नेसेसरी नहीं है कि आप एक ही चीज़ में बने रहो, उसी एक ही पार्टनर के साथ बने रहो। बट then एक चीज़ इसमें गड़बड़ भी है कि फैमिली यूनिट आने वाले टाइम पे ज़्यादा टिकेंगी नहीं, क्योंकि divorce लेना, समझना बहुत आसान होता चला जाएगा। मालती जी, इनके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे एक बच्चा गुजरता है। अब हर माइंड, हर ब्रेन अलग तरीके का होता है, पर्सनैलिटी अलग तरीके की होती है, तो चीज़ें भी डिफ़र कर सकती हैं। बट मेजरली ये चार पांच चीज़ें हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट हर एक पर्सनैलिटी फेस करती करती है। अब बात करते हैं कि आप एज अ parent कैसे बता सकते हो अपने बच्चे को इस divorce के डिसीजन के बारे में।
ज़रूरी है कि दोनों माँ बाप, माता पिता दोनों एक साथ बच्चे को divorce के बारे में बताएं, ताकि उस बच्चे को लगे कि दोनों का कंसर्न है, माता भी मुझे प्यार करते हैं, पिता भी मुझे प्यार कर, करते हैं ना।
हम्म। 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 सही बात है, सही बात है।
तो है कि दोनों एक साथ बताएंगे तो बच्चे पे उतना असर नहीं पड़ेगा, बहुत ज़्यादा गलत इफेक्ट नहीं पड़ेगा कि दोनों।
हम्म। हम्म। नहीं, ये सही बात है, आप दोनों को एक साथ ही बताना पड़ेगा। कोई माँ अलग से बता रही है, बाप अलग से बता रहा है, ऐसा नहीं, साथ बताना पड़ेगा।
बिल्कुल। हाँ। हाँ, और समय जिस समय से ये जो बताया जाएगा, जिस समय माँ बाप बताएंगे बच्चे को, उस समय आपस में कन्फ्लिक्ट नहीं होना चाहिए।
हम्म। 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 हाँ। हम्म।
ठीक है, ये नहीं कि वहीं पर नोक झोंक होने लगे तो बच्चे पे उसका असर गलत पड़ेगा।
हम्म। हम्म। नहीं नहीं, कॉन्फ्लिक्ट तो मेरे हिसाब से तो बच्चों के सामने कभी होना ही नहीं चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
आपको कॉन्फ्लिक्ट करना है, ये देख लो कि बच्चा जो देखेगा वही सीखेगा।
बिल्कुल।
पहले ही आप उसको divorce समझा रहे हो, सिखा रहे हो, उसके ऊपर आप लड़ाई झगड़ा भी सिखा रहे हो, वो तो ये कहीं ये ना सोच ले कि मेरी वजह से तो नहीं हो रहा भाई।
हाँ। हाँ। हाँ, वही है, इसलिए ये चीज़ तो बहुत ज़रूरी कि आपको सोचना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा जो मेरा एक सजेशन है वो ये है कि कभी भी जब आप बच्चे को इसके बारे में, तलाक के बारे में बताएंगे तो एक एक ऐसी जगह देखिए उपयुक्त, जहाँ पर बच्चा कंफर्टेबली आपकी बात को सुन सके, वहाँ कोई डिस्टरबेंस ना हो, ठीक है, ताकि बच्चा भी अगर कोई तर्क वितर्क करता है तो उसको भी कोई डिस्टरबेंस ना हो, लोगों का वहाँ पर आना जाना ना रहे, है, तो उसको ऐसे ऐसी जगह पे आप, उपयुक्त जगह पे आप उसको ले जाइए और वहाँ पर उसको उस संबंध में बातचीत करिए।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। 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 हाँ, मतलब एक पूरे फ्लो में एक पूरी बात कही जा सके, सुनी जा सके, टाइम मिल सके और कोई बीच में डिस्टरबेंस ना हो कि बात अधूरी रह जाए।
जी। जी। हम्म।
जी।
क्योंकि हाँ, क्योंकि बच्चा भी उस समय बोलेगा कि उसके सामने अगर ये बातें आएगी तो वो भी आपके साथ गुस्सा दिखाएगा, बोलेगा, तो वो सब चीज़ें उस जगह पे औरों का इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए।
बच्चा भी बोलेगा। हम्म। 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 हम्म।
फिर एक एक और मेरा सजेशन है कि बच्चे की बात को धैर्य से सुने, ठीक है, उसको ध्यान से सुने कि वो बच्चा क्या कहना चाह रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
ये नहीं कि बच्चा उस समय देखो गुस्सा भी आएगा उसे, वो चिल्लाएगा भी, है ना, और विचलित भी होगा कई तरह से।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप ये नहीं कि आप उल्टा उसके ऊपर चढ़ जाएं कि तू इस तरह क्यों बोल रहा है।
हम्म।
आप हाँ भी ना होने, हाँ बच्चे के बच्चे के मेंटल उसको देखिए ना, जो कि उसके दिमाग में चल रहा होता है, तो उसको आप आराम से सुने, उसकी कंडीशन को देखते हुए।
मतलब अपनी बात हावी मत होने दो, बच्चे की बात सुनो। हम्म। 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 हम्म।
अब वो भी देखिए कि बच्चा किस एज का है, तो अपनी बात को उसी तरह से आप, हाँ।
हम्म। हाँ, एज के अकॉर्डिंगली आप ये बात करो। ये मैं आपसे बोलूँगा, जब आप ये बात अपने बच्चे को बता रहे होगे ना, आप लोगों ने आपस में जो करना था कर लिया, अभी बात आपके बच्चे की है, तो उसकी सुनना, उसको समझना ज़रूरी है रादर देन अपनी बात थोपना।
बिल्कुल। हाँ। जी। बिल्कुल। जी।
हम्म।
तो वो उसको बहुत आराम से, वो चाहे जितना भी चिल्लाए वो तो है ना, उदास भी होगा, तो आपको सब होता।
हम्म। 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 ये दोनों चीज़ें, अगर मान लो बच्चा एक्सट्रोवर्ट है तो चिल्लाएगा, झकेगा, थोड़ा चिड़चिड़ा होगा।
हाँ। जी।
अगर इंट्रोवर्ट है तो बिल्कुल ही साइलेंट भी हो जाएगा, उसको समझ भी नहीं आएगा प्रोसेस क्या करना है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, तो वो चीज़ें आपको ध्यान देनी पड़ेगी।
जी। हम्म।
फिर एक और है सजेशन मेरा कि बच्चे बच्चे को ये एश्योर करिए कि उसका जो फ्यूचर है वो सिक्योर है, माँ बाप दोनों ही आपके साथ हैं, आपकी कोई आपको कोई परेशानी नहीं होगी, दोनों आपको प्यार करते हैं और दोनों ही आपकी केयर करेंगे।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। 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 हाँ, ये नेसेसरी है क्योंकि सबसे पहला सवाल तो मेरे ख्याल में यही उठेगा कि अब मैं किसके साथ रहूँगा या मैं कहाँ घूमूंगा या किसके साथ घूमूंगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
मतलब ये तो सबसे बेसिक सवाल आएगा कि अब क्या, कौन मेरे साथ रहेगा या ऐसे।
हाँ।
जी, तो वो अश्योरेंस देनी ज़रूरी है कि नहीं, दोनों आपके पास अवेलेबल रहेंगे।
जी जी। बहुत ज़रूरी है। हाँ। हाँ।
हम्म
और ये भी कोशिश रहनी चाहिए कि जैसा बच्चा पूरी उसकी जो दिनचर्या होती है, एक स्मूथ दिनचर्या में जैसे वो चल रहा होता है, उसको बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है कि उसकी एकदम से दिनचर्या चेंज कर ली या बहुत कोई भी चीज़ जैसे उसको थोपने, तो हाँ रूटीन जो होता है ना उसका, जो आपका डेली रूटीन होता है उसमें बहुत छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए, ताकि बच्चे को लगे कि वो एक स्मूथ लाइफ जी रहा है या उसे पहले की तरह ही जी रहा है।
हम्म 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 हाँ, वो रूटीन्स तो मेंटेन रखने पड़ेंगे। हम्म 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 हाँ, मतलब उसको जितना ज़्यादा ये लगेगा कि चीज़ें पहले जैसी हैं, divorce तो माँ बाप का हो रहा है, उसकी ज़िंदगी का थोड़ी ना हो रहा है divorce.
तो हाँ। जी।
तो जब तक उसको ये दिखेगा कि चीज़ें स्मूथ हैं, वैसी ही हैं जैसे पहले थी, तो उसके लिए वो डाइजेस्ट करना थोड़ा आसान होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
जी।
बिल्कुल बिल्कुल। तो यश एक एक ये भी एक सजेशन है कि माँ बाप बच्चे के सामने अपने को एक दिखाएं, मतलब मैं बच्चे के लिए हम लोग एक हैं।
हम्म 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 मतलब मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा, एक दिखाने का ये मतलब नहीं है कि आप झूठ पिक्चर पोर्ट्रे करो।
हाँ।
आप अलग अलग हो, उसे भी पता है, ऑनेस्ट रहना ज़रूरी है, बट उसके लिए आप एक यूनिट हो, वो उसको पता होना नेसेसरी है, वही ये वो वही उनको उसको दिखाना ज़रूरी है।
हाँ। वो वही दिखाना है, मतलब उनके सामने आपके कोई भी इशू रहे, लेकिन उनके सामने, बच्चे के सामने आप ये शो करिए कि हम आपके साथ हैं, हम दोनों आपकी केयर करते हैं।
हम्म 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 हम्म
ये चीज़ें कि बच्चा थोड़ा को लगे कि बच्चे को लगे कि नहीं मेरे माँ बाप मेरे साथ हैं।
हम्म हम्म। देखिए, divorce हो रहा है तो वो जिनका divorce हो रहा है उनका भी मेंटल स्टेट इतना कोई ठीक नहीं रहता है, उनके लिए भी लाइफ ख़त्म हो रही है, एक अपना एक चैप्टर लाइफ का ख़त्म हो रहा है।
बिल्कुल।
तो मेरा भी एक सजेशन है इसमें कि मान लीजिए कि आप सही ढंग से नहीं बता पा रहे हो, तो आप डरो मत प्रोफेशनल एक हेल्प लेने के लिए, उसमें कोई शर्म की बात नहीं है।
हम्म हम्म
अच्छा, हमारे हिंदुस्तान में एक ये चीज़ है, आगे किसी वीडियो में भी हम इस चीज़ को बात करेंगे कि प्रोफेशनल हेल्प लेने में ना लोग बड़े शर्माते हैं या झिझकते हैं या जो भी कह लो उसे कि लोग क्या ही उल्टा समझेंगे, तो वो प्रोफेशनल हेल्प सीख नहीं करते।
हम्म हम्म। हाँ, ये बात तो सही है यश कि देखो प्रोफेशनल जो होता है, है ना, वो एक ही तरह की स्टडी करता है।
हम्म। हाँ, उसका वो प्रोफेशन है, वो एक्सपर्टीज़ है वो।
वो हाँ, वो हाँ, वो बता, वो लाखों लोगों के साथ अपना काम करता है, लाखों बच्चों के साथ वो अपना एक्सपेरिमेंट कर चुका होता है, तो वो समझता है कि ऐसे केसों में बच्चों को कैसे डील करना चाहिए।
हम्म। हाँ। हम्म। कैसे कैसे डील करना चाहिए। अब जैसे आपने एमबीए में भी तो पैसे खर्च करते हो ना, सब बीस बीस लाख रुपए खर्चे होते हैं, उसने साइकोलॉजिकल स्टडीज़ में पैसे खर्च किए तो भैया उसका वो प्रोफेशन है, वो उसका वो उसकी अपना एक पर्सनल एक उसका प्रोफेशनल ज़रिया है चीज़ों को डील करने का, तो आपको लेनी चाहिए ना हेल्प।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हाँ, वो ज़रूरी है, इस इस बात से तो मैं एग्री हूँ आपसे <laughs> कि होना भी चाहिए।
हम्म। मालती जी, divorce कोई एक ऐसी चीज़ नहीं है जो एक दिन में हुई और ख़त्म।
बिल्कुल।
एवर इवॉल्विंग प्रोसेस है।
हम्म।
आपके पार्टनर्स अलग हो सकते हैं, आप दूसरी शादी कर सकते हो, नहीं भी कहा चाहते हो तो आप नए संबंध बना सकते हो, बट वो बच्चा उसके लिए आप दोनों ही हो, उसके माँ बाप वही दो रहेंगे, वो चीज़ कभी चेंज नहीं हो सकती।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो जैसे जैसे वो बड़ा होते जाएगा वैसे वैसे उसके सवाल बदलते जाएंगे, उस बच्चे की मैच्योरिटी बढ़ेगी, उसके सवाल और मैच्योर और इंटीमेट और इंट्रिकेट होते चले जाएंगे।
बिल्कुल। हम्म।
तो इस ऐसे सिनारियो में उस पूरे ट्रांजिशन को, जब तक बच्चा फुली एक्सेप्ट नहीं कर लेता ये चीज़, उस ट्रांजिशन को स्मूथ कैसे बनाए?
हम्म। देखिए, आपको जो कानूनी अधिकार बच्चे को पालने के लिए जो भी मिले हैं, उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको समझनी पड़ेंगी।
हम्म। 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 हम्म।
ये जैसे आपने बताया था कि ये एक प्रोसेस है, जब तक बच्चा मैच्योर नहीं हो जाता, अपने पैरों पे खड़ा नहीं हो जाता, उसके अपने सवाल रहते हैं, वो हर चीज़ जानने की कोशिश करता है, है ना?
हम्म। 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 हम्म।
तो वो ज़रूरी है कि आप भी उसी हिसाब से आपको भी चलना पड़ेगा, ठीक है?
हम्म।
आप जब बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर करनी पड़ेगी कि आप बच्चे के लिए क्या करेंगे, माँ क्या करेंगी, फादर क्या करेंगे, कौन कितना समय देगा, है ना?
हम्म। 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 हाँ, मतलब आपस में ये सारी चीज़ें क्लियर होनी ज़रूरी है और एक दूसरे के लिए वो चीज़ रिस्पेक्टफुल रखनी ज़रूरी है।
तो ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल। बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
ये भी ज़रूरी है कि चाहे माँ या पिता, वो एक दूसरे की निगेटिव चीज़ों को बच्चे के सामने ना
हम्म। हाँ, ये बहुत ज़रूरी है।
है ना? क्योंकि बच
ये बहुत ज़रूरी है कि आप एक दूसरे की नेगेटिव चीज़ें मतलब बच्चे के साथ मत करो कानाफूसी।
हाँ, मत करो, क्योंकि बच्चा तो दोनों का ही है ना, बच्चा तो दोनों को ही मानता है।
हम्म, हाँ। हाँ, आप अपने मतलब एक तरीके से आप बच्चे को अपना कॉन्फिडेंट मत बनाओ कि आपके फादर ने ये किया था या आपकी मदर ने ये किया था, ये मत करो, ये उसके लिए बहुत नेगेटिव रहेगा।
बिल्कुल। हाँ, ये बिल्कुल, ये बिल्कुल। जी, जी।
हम्म।
फिर दूस एक बात और भी है, रिस्पेक्टफुली को-पेरेंटिंग करें, ठीक है?
हम्म। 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 हम्म।
आप बच्चे के जो हित में होता है, आप उस तरह उसको करें।
हम्म। नहीं, ये सही है, आपको एक दूसरे के टाइम का ना इम्पोर्टेंस समझना पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते कि मान लीजिए अगर फादर टाइम बिता रहा है बच्चे के साथ तो आप जेलस नहीं हो सकते कि वो क्यों इतना।
बिल्कुल। हुँ।
आप दोनों में देखिए, आपने शादी करी होगी कुछ सोच के तो करी होगी, एक दूसरे को कभी तो पसंद किया होगा।
हुँ। हुँ।
divorce कर लिया अलग चीज़ है, बट कभी तो पसंद होगे, तो उस चीज़ की थोड़ी रिस्पेक्ट रखो।
जी।
अगर बाप बच्चे से मिल रहा है या माँ बच्चे से मिल रही है या वैसा वर्सा जो भी हो रहा है, ये रिस्पेक्ट रखो कि दूसरे के टाइम पे आप जेलस ना हो।
ये ये ज़रूरी है कि एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें, ये सही बात है।
हम्म।
दूसरा है कि आपको धैर्य रखना पड़ेगा।
हम्म। हाँ, आपको पेशेंस तो रखने पड़ेंगे।
देखिए है ना, क्योंकि हर बच्चा अलग-अलग होता है, हर बच्चे का सोचने का तरीका, हर बच्चे का एडजस्ट करने का तरीका।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब कभी किसी अगर नए माहौल में बच्चा जाता है तो उसको टाइम दीजिए, वो कैसे एडजस्ट करता है उसको मतलब आपको धैर्य इसीलिए रखना पड़ेगा कि आप कि बच्चा कब एडजस्ट होता है, है ना?
हम्म। हम्म। हाँ, और पेशेंस इसलिए भी ज़रूरी है कि वही जो मैंने पहले बोला था, एवर इवॉल्विंग क्वेश्चंस होते हैं, तो आप इरिटेट नहीं हो सकते।
हाँ। हाँ। बिल्कुल।
उसके सवालों को आपको ऑनेस्टली हर बार जब जितनी बार भी वो पूछे आपको उसको ऑनेस्टली जवाब देना पड़ेगा, तो उतना पेशेंस रखना पड़ेगा आपको अपने अंदर।
हाँ। जी, जी, जी। बच्चे के साथ आपको क्वालिटी टाइम स्पेंड करना पड़ेगा, ठीक है?
हम्म हम्म
आप जितने समय भी बच्चे के साथ रहते हैं, बच्चे को वो माहौल दीजिए कि बच्चा खुश रहे, जितने समय भी आपके साथ रहता है, है ना?
हम्म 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 हम्म
आप पूरा का पूरा आप उसको खुश रखने की कोशिश करें, बच्चा को ऐसा महसूस ना होने दें कि वो कहीं बाहर आया हुआ है, है ना?
हम्म हम्म। हाँ, बर्डन ना लगे, ना बच्चे को ना आपको।
वहाँ पर है ना? हाँ, जी।
हम्म
तो वो चीज़ एक हल्के हल्का माहौल जिसे कहते हैं ना कि बच्चे को अगर बच्चा छोटा है तो आप उसके साथ खेलिए, आप बच्चे को जो भी उसको खाने की इच्छा हो आप उसको ले दीजिए, जो भी मतलब बच्चे की इच्छा होती है।
हम्म हम्म हम्म। नहीं, क्वालिटी टाइम स्पेंड करो आप। हम्म, सही बात है, वो तो ज़रूरी है, वरना फिर बच्चे को लगेगा कि ये ऑब्लिगेशन है।
हाँ, तो वो वो चीज़ है। हाँ।
ऑब्लिगेशंस मतलब जितना हो सके आप नॉर्मल लाइफ मेंटेन रखो अपने बच्चे के साथ।
तो हाँ।
ज़्यादा फेर बदल करोगे तो बच्चा कटेगा। और मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस पे ऐसे बच्चे बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब्ड रहते हैं, बहुत इरेटिक बिहेवियर हो जाता है।
हुँ।
आप नहीं चाहते कि ये आपके बच्चे के साथ हो।
फिर एक एक बिंदु और भी है कि बच्चा जैसे बच्चे के टीचर होते हैं, स्कूल टीचर है या बच्चे को कोई भी लुक आफ्टर कर रहा होता है, तो आपको बताना पड़ेगा कि हमारा तलाक हो चुका है, ताकि उनके नॉलेज में ये रहे, तो बच्चे को उसी तरह से वो ट्रीट करें, ठीक है?
हम्म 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 हम्म। ट्रीट करें, हाँ जी। हम्म
बच्चे ताकि उसको भी ज़्यादा ना लगे, बच्चे को भी ना वो उनको वही जैसे पहले माहौल वाली बात थी कि उसको कैसे हल्के माहौल की तरह उसको लें।
हम्म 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 हम्म। नहीं, ज़रूरी है। और इसमें ना एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा, एक ये मेरा सजेशन भी है, अगर बाई चांस आपसे नहीं हो पा रहा है, ट्रांजिशन स्मूथली नहीं हो पा रहा है, तो एक एडल्ट को या एक एल्डर फिगर को उस बच्चे की लाइफ में लाओ, इंट्रोड्यूस करो, ताकि वो किसी पे तो अपनी बात कन्फाइन करे।
हुँ। हुँ।
ऐसा ना हो कि वो बात कन्फाइड नहीं कर पा रहा है और अपने में ही उसको खाई जा रही है वो बात। तो अगर आप नहीं इस ट्रांजिशन को स्मूथ कर पा रहे हो तो एक अलग किसी एल्डर फिगर को उस बच्चे की लाइफ में इंट्रोड्यूस करो, चाहे वो बाबा, दादी या कोई अ, मामा, मौसी, कोई भी हो, ऐसा जो परिवार के बहुत करीब रहा हो,
हुँ, जिससे बच्चा जिस पे बच्चा फ़ेथ कर सके, सीधे-सीधे।
जिस पे बच्चा फेथ कर सके, बता सके, बात कर सके, खुश रह सके, कि बच्चे खुश रहना ज़रूरी है।
हाँ, जे हाँ।
एक टाइम आएगा जब बच्चा निकलेगा लाइफ में, होता है ना घोंसले से चिड़िया उड़ गई, एक टाइम आएगा, पर तब तक आपको बहुत सेंसिटिवली इस चीज़ को हैंडल करना पड़ेगा।
हुँ। हुँ। हुँ।
ऐसा नहीं है कि आपने बम फोड़ दिया, आपका डिसीजन है, बच्चा आपका है, आप ही को देखना पड़ेगा भाई, कोई और आकर के आपकी हेल्प नहीं करेगा।
हुँ।
या तो बच्चा ही नहीं करना चाहिए था, अब करा है तो भाई संभालो।
बिल्कुल। सबसे ज़्यादा तो यही उसको उसके दिमाग में डालना है कि आप अकेले नहीं हो, है ना?
हम्म हम्म हम्म
हम आपके साथ हैं, माँ-बाप आपको दोनों प्यार करते हैं, है ना?
हम्म हम्म
और आपकी ज़िंदगी में आगे इस तरह की कोई दिक्कतें नहीं आने वाली हैं, ठीक है?
हम्म हम्म।
हम लोग सपोर्ट करेंगे।
हाँ हाँ, सबसे हाँ।
तो ये और और एक बात और भी है कि अ, बच्चे को ये कभी ना लगे कि जो ये तलाक हुआ है, वो मेरी वजह से है।
हम्म हम्म। हाँ, ये दो चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट है।
ये 2 चीज़ें तो बहुत ज़रूरी है।
एक रीअश्योरेंस, Reassurance, again assurance, all time assurance, जैसे भी इसको आप समझना समझो कि भैया आपकी लाइफ वैसे ही रहेगी।
हाँ। हाँ, बिल्कुल। हाँ।
ऑफ कोर्स एक टाइम आएगा, मैच्योर होगा, उसे समझ में आएगी लाइफ ऐसी नहीं है, बट जब तक वो मैच्योरिटी लेवल नहीं मिलता उस बच्चे को तब तक आपको अश्योरेंस देनी पड़ेगी कि नहीं, आपकी लाइफ चेंज नहीं हुई है, things will be the same for you.
हाँ। हम्म। हम्म।
दूसरा, आपकी गलती नहीं है, इट्स नॉट योर फॉल्ट।
बिल्कुल।
अगर ये उसने मान लिया, बच्चे ने, आपसे बात कर रहा हूँ, अगर ये बच्चे ने मान लिया कि उसकी गलती है तो भैया फॉरगेट इट, आपके ऊपर वो काला धब्बा होगा अगर बच्चे ने ये मान लिया कि उसकी गलती है, आपका divorce, your decision, you need to own it.
हम्म। बिल्कुल।
देखिए divorce बहुत सेंसिटिव चीज़ है, पूरी फैमिली उथल पुथल कर देता है, बट आपकी जिम्मेदारी है कि वो चीज़ें कैसे स्मूथली हो, because after all it's your life. आपको जैसा ठीक लगता है आप वैसा करोगे। अगर आपको ये video पसंद आई है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। सेम ड्रिल है। If you think this video can help somebody, please do forward it to them. नीचे कमेंट करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि video भी ऐसे ही एक सजेशन का आउटकम है। नेक्स्ट video में हम फिर से मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।